SSC stenographer 2024 की वैकेंसी आ चुकी है। तो SSC stenographer 2024 में जो फॉर्म अप्लाई कब से होगा और उसका क्वालिफिकेशन क्या क्या मांगा जाता है, तो फुल डिटेल इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो अगर बात करें तो अगर फॉर्म अप्लाई आपका होगा तो 26 जुलाई से लेकर 17 अगस्त तक आप SSC stenographer के फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और इसका एग्जाम जो होता है वो अक्टूबर मंथ में होता है, ठीक है। अक्टूबर में अगर मान के चलो तो 20 से 25 तारीख के बीच में इसका एग्जाम होता है SSC stenographer का। अगर SSC stenographer की इस बार की वैकेंसी के बारे में बात करें तो पिछले बार से ज़्यादा है। इस बार वैकेंसी जो है टोटल 2006 पोस्ट है, ठीक है। 2006 पोस्ट है ग्रुप सी और डी दोनों को मिला के। अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप 12 पास होने चाहिए और आपको शॉर्ट हैंड आना चाहिए। और 12 पास तो जो होंगे वही वीडियो देख रहे होंगे, साथ ही साथ शॉर्ट हैंड अगर जिनको नहीं आता वे सीख सकते हैं। सीखने में 5 महीना लगता है और अभी से लगभग आपका जनवरी तक शॉर्ट हैंड होगा, ठीक है। एग्जाम अक्टूबर में होगा तो जनवरी तक शॉर्ट हैंड होगा, तब तक आप आराम से शॉर्ट हैंड को सीख सकते हैं। अगर थोड़ा मोड़ा भी पहले से आता है तब, एकदम न्यू है तब नहीं सीख पाओगे, लेकिन तब भी अगर आप एग्जाम देना चाहते हो तो उससे क्या होगा कि तब तक आप शॉर्ट हैंड सीखोगे तो नेक्स्ट बार के लिए रेडी हो सकते हो। अगर बात करें यहाँ पर इसके exam pattern के बारे में तो सबसे मेन प्लस पॉइंट क्या होता है कि इसके एग्जाम में मैथ नहीं होता, ठीक है। यहाँ पर आपका 100 मार्क्स का इंग्लिश होता है, 50 का रीजनिंग, 50 का जीके, टोटल 200 मार्क्स, जिसके लिए आपको 2 घंटे का समय मिलता है। इस 2 घंटे के समय में आपको 200 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, जिसमें से 100 इंग्लिश, 50 रीजनिंग, 50 जीके, मैथ नहीं होता। 200 में से अगर आप 140 प्लस भी ला लेते हैं तो आपका सिलेक्शन किसी ना किसी डिपार्टमेंट में हो जाता है। अब बात करते हैं शॉर्ट हैंड के बारे में। जब आप एग्जाम निकाल लेते हो तो एक शॉर्ट हैंड जो है क्वालिफाइंग टेस्ट होता है, जिसमें आपका ग्रेड डी और ग्रेड सी होता है। तो अगर बात करें ग्रेड डी के लिए तो ग्रेड डी इंग्लिश स्टेनोग्राफर के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको ट्रांसक्रिप्शन के लिए जो समय मिलता है वो 50 मिनट का। ये चीज़ क्या है अगर आपने नोटिफिकेशन में देखा होगा, देखो होता क्या है ना, जब हम वहाँ पर जाते हैं तो हम लोग को मतलब ग्रेड डी में, ठीक है, ग्रेड डी में 80 वर्ड पर मिनट के स्पीड से हम लोग को बोला जाता है कुछ लिखने के लिए शॉर्ट हैंड के लैंग्वेज में। जब उसको लिख लेते हैं ना तो कंप्यूटर पर उसको ट्रांसक्राइब करना रहता है, मतलब लिखने के बाद उसी को जो हम लोग लाइंस के लकीर के लैंग्वेज में लिखे उसी को देख के कंप्यूटर पर लिखना रहता है। तो उसके लिए हमको ग्रेड डी इंग्लिश स्टेनोग्राफर में हम लोग को कितना समय मिलता है, 50 मिनट। ग्रेड डी हिंदी में कितना मिलता है, 65 मिनट। अब ग्रेड सी का जो स्पीड होता है वो 100 वर्ड पर मिनट रहता है, जिसमें कि समय कम मिलता है। इंग्लिश स्टेनोग्राफर को 50 मिनट और हिंदी स्टेनोग्राफर को 55 मिनट, ठीक है। और बात करें BRO, border road organisation में अगर आप चूज करते हैं बाद में प्रेफरेंस, तो उसमें आप लोगों को कुछ फिजिकल क्राइटेरिया पूरा करना होगा, बाकी और सब पोस्ट के लिए आपको फिजिकल क्राइटेरिया पूरा नहीं करना होगा। इसके अलावा अगर बात करें SSC stenographer में आप शॉर्ट हैंड की तैयारी कैसे करें या एग्जाम की कैसे तैयारी करें, उस पर वीडियोस चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बहुत जल्द उसके लिए आप लोगों के पास वीडियो आएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।